आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमें इस क्वेश्चन में दे रखा है कि जो हमारा पार्ट एक पार्टिकल है, हम उसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं velocity v से एक projectile मोशन में, इसका एंगल प्रोजेक्शन का 45 डिग्री है हॉरिजॉन्टल से। और हमें बताना है कि जो angular momentum हाईएस्ट पॉइंट पे रहेगा पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन के अबाउट वो क्या होगा। तो हम लोग एक projectile मोशन बनाते हैं, ये ग्राउंड है और ये पाथ है projectile का, ये v है और यहाँ पे इसकी velocity v by root two हो जाएगी। यहाँ पे कंस्ट्रक्शन भी रहेगा, एक ये राइट एंगल ट्रायंगल का और ये थीटा है। तो हमें पता है कि जो हमारा angular momentum L होता है, L वो होता है R cross m v, यानी m into r cross v। इसको हम लोग डॉट प्रोडक्ट को, क्रॉस प्रोडक्ट को एक्सपैंड करेंगे तो हो जाएगा m mod r mod v sine phi. Phi r और v के बीच का एंगल रहेगा, इसमें r यहाँ से एक्सटेंड कर सकते हैं और यहाँ पे v जो है v by root two रहेगा क्योंकि उस पॉइंट पे velocity v by root two है और जो r है वो हमारा h हो जाएगा यानी मैक्सिमम हाइट, और h हम लोगों का होता है v square sine square theta by two g और इसमें अगर हम लोग थीटा 45 डिग्रीज डालेंगे तो v square by four g आ जाएगा। इससे हमारे पास आता है v, m v cube by four root two g. ये एक फॉर्म आ गया हमारा और इसको हम लोग ऐसे, एल को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं m v h by root two. इसको हम लोग इवेलुएट करेंगे तो हमारे पास v की वैल्यू डालेंगे तो हम लोग को मिलेगा m h by root two into under root of four g h. तो इसको हम लोग एक्सपैंड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा m into under root two g h cube. तो इससे हमें पता चलता है कि ऑप्शंस बी और डी करेक्ट हैं।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।